यह वीडियो बहुत जादा इंपोर्टेंट होने वाला है आप लोगों के लिए यहांपर बहुत सारे कंपणियों के बारे बताने जा रहा हूं जिससे शेयर होल्डर को काफी जादा को बेनिफिट होने वाला है वेल्लू क्रेशन देखने को मिलेगा बहुत सारे अपडेट् ITC के शेयर होल्डर को काफी बधाईये मैं आपको देना चाहता हूं क्योंकि आप लोगों के लिए अच्छी खबर है जित्ते लोगों ने भी ITC के शेयर को खरीद रखा हाला के सर लंबे समय में तो इसने काफी एच्छा रिटन निकालके दिया ही है और डिविडेंड भी क रखा है डिमर्जर होगा तो उनको क्या फाइदा मिलेगा मैं आपको बता देना चाहता हूं अगर आपके पास यह डिमर्जर होता है देखे 99% लोगों ने तो सर अप्रूफ कर दिया डिमर्जर के लिए ITC के अगर आपके पास चार शेयर हैं कितने फोर सॉरी सॉरी ठीक है तो फिर आप अपना एक्षा पैस लगा कर खरी सकते हो आपके पास ITC के 10 शेयर होने चाहिए तब आपको मिलागे एक होटल वाला शेयर मिलेगा सर क्यों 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 सर इनका जो बिजनस है न होटल वाल जो बिजनस है बहुत अच्छा चलता हुगा नजर आ रहा है और 99% स न sagen लिए बड़ी खबर आचुकी है यहाँँ पर आपको बताया जा रहा है तो यह हां सर टाटा मोटर का जो commercial वेकलज है यह भी डिमर होता अलग-अलग रहेंगे तो sir, company अच्छी तरीके से manage कर पाती है, अपने business को, कहने का मतलब है कि sir, जो passenger vehicle पर ध्यान दे रहे हैं sir, वो अच्छी तरीके से वहाँ design संबालेंगे, वहाँ की technology देखेंगे, वहाँ की facility देखेंगे, वहाँ की logo को समझेंगे sir, लेकिन जो heavy vehicles वाले है इनकी क्या होती है, इनकी sir, अलग type की requirement होती है, यहाँ पर luxuriousness नहीं चाहिए होता, यहाँ पर extra facility नहीं चाहिए होता, अच्छे load वाले चाहिए होते है sir, अच्छे load केरी करने वाले, fuel efficient होना चाहिए, यह electric vehicles वाले हैं, तो वो efficient होना चाहिए, और लग बहुत सारी ऐसे benefit होता ह तो यह अलग-अलग business होते है sir, actual में यह अलग-अलग business होता है, आप लोग अगर आप देखोगे, maruti, maruti तो sir, लगबग केवल एक ही business पर focus करता है, अपना core business पर, aso clear land, तो sir, aso clear land भी अगर आप देखोगे, तो heavy vehicles पर focus करता है sir, कहने का मत्ता पर सारी कि सबका अलग-अलग business देखने को मिलता है, तो यह भी मैं आपको लोगगा कि Tata Motor के share rollers के लिए यह एक अच्छी खबर है, उनके business अलग-अलग होते हैं उने जराएंगे, तो आपके सस्ते price में कहने का मतलब है, छोटे price में रहेंगे, आप उसको नीचे से भी खरीच सकते हो sir, और Tata Motor में देखो सबसे ज़्यादा पैसा कमा कर देता है sir, Jaguar Land Rover, सबसे ज़्यादा लग-बग जो 70 से 80% पैसा तो sir, Jaguar Land Rover कमा कर देता है, और sir, होता क्या है, कि Heavy vehicles वाले अच्छे perform नहीं कर पाते हैं, तो sir, Jaguar Land Rover को भी sir, loss bear करना पड़ता है, अभी माल लेते हैं, देखिए, Jaguar Land Rover ने sir, माल ल पड़ता है, यहां से minus करना पड़ेगा, sir, इसने loss किया है, तो इसके share price गिरेंगे, अब, और Jaguar Land Rover profit करेंगे, तो इसके share price continue भागते रहें, क्योंकि दोनों का business अलग-अलग हो जाएगा, और यहां देखिए, यहां पर sir, आपको बताया जा रहा, वेदानता share rally, ठीक है, over 3%, ASBI ने approve कर दिया, sir, Deemer Jack Plan को, आप लोग बोलेंगे, sir, ASBI ने approve कर दिया, मतलब समझ में नहीं आ रहा, ASBI का क्या रोल होता है, देखिए, दो चीज़े हो सकती है, sir, यहां पर, दो चीज़े, या तो ASBI ने stake खरीद रखा होगा, वेदानता के अंदर, बहुत बड़े level में, या तो हो सकता है, sir, ASBI ने किसी तरीके से पैसे दिया होंगे, या किसी तरीके से, तो हो कह रहा तक, sir, देखिए, ASBI है, बहुत बड़ा प्लिया, अब इसने गर मान लेते हैं, ASBI ने बहुत ज़्यादा पैसा दिया है, मान लिजे, वेदानता का, अगर मान लेते हैं, कि 5% स्ट की दुनिया में बड़े लेवल में काम करना चाहता है, पिछले बार तो, sir, ये लगबग, जो है, कि डिलिस्ट होना चाहती थी, लेकिन डिलिस्टिंग फेल हो गई थी, sir, डिलिस्टिंग फेल हो गई थी, sir, इस बार, sir, company को अच्छा opportunity मिला है, 2020 में ये खबर आया था, sir, 2020 20 में, they have, देख सकते हो, fail to, यहाँ पर देख सकते हो, जो लगबग, डिलिस्ट करने के लिए बूला जा रहा था, वो नहीं हो पाया, sir, यहाँ पर, जो number required चाहिए था, वो नहीं मिल पाया, यहाँ पर, उनको, तो, डिलिस्टिंग फेल हो गया था, आब यह बोल रहा है, कि भाई, चलो, कोई बात में, हम डिलिस्ट नहीं कर सकते, तो क्या होगा, हम डिमर्ज कर देंगे, डिमर्ज कर देंगे, ऐसा है, लेकिर यह लोग, बिजनस बड़े लिवल में करेंगे, sir, यहाँ तक का, sir, रिलाइन्स भी, रिलाइन्स तो आपको पता यह हो न, sir, रिलाइन के अंदर एजियो फाइनिशल क्या दिक्कत है, ऐसे भी देखिए, उतना माल लिजे, sir, यह पहरे 100 रुपे कमाता था, और यह माल लिजे 50 रुपे कमाता था, अब, sir, यह दोनों साथ में हैं, तो भी 150 कमाएंगे, दोनों अलग-अलग हैं, तो भी 150 कमाएंगे, फर्क क्या ह होगा, देखिए, मैं आपको बता देना चाता हूँ, कमपनी अगर डीमर्ज होती है, तो क्या-क्या फायदे होते हैं, अभी माल लेते हैं, sir, देखिए, होगा क्या, कि अभी माल लेते हैं, sir, वो अपमाल लेजे, उनका सिक्रेट का बिजनस है, अब sir, उनका होटल का बिजनस है, तो वो हो जाएगा, अब sir, होगा क्या, कि होटल में, sir, वो उनको देखना पड़े गा, कि लोगों के किस टाप के फैसलिटी है, क्या है, नहीं हैं, उधर का अलग बुजनस हो जाता ह जीजियो फांईशटी का हो जाता है, छो फाइश applis की दुनिया में ध्यान देगें, अब रिनाइंस। इंड्रस्टी का फ्री इंड़र की दुनिया में ध्यान देते है्श नए-ने idea implement किये रहते हैं, तो एक company को ही बहुत ज़्यादा फायदा होता है, दूसरे अपना संभाले भाई, ऐसा होता है, दुनिया बदल जाता है, जैसे reliance refinery के लिए काम करता है, तो आने वाले जमाने में से refinery कुछ खाज चल नहीं पाएगा, तो इसलिए सर, यह लोग अलग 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 company यह करते हैं, security करते हैं, विजानता semiconductor में जाने वाला है, उनको पता है, पहले वाला जो मेरे business वो ठीक नहीं चल रहा है, semiconductor का दुनिया बहुत बड़ा है, तो यहाँ पर हम business करेंगे, तो चीजें बदल देते हैं, सब कुछ बदल देते हैं, सर, यहाँ पर, पॉली का यह ब इंडिया बोला जा रहा है, यह जो company है, इसने अपना roadmap दिया है, कि हम आने वाले जमाने में, future plan में, हम किस कदर जो है, अपने आपको innovate करके, आगे लेके जाएंगे, सर, expansion, expansion का मतलब होता है, सर, अपने business को बढ़ा करना, मतलब कहने का मतलब है, कि पहले हम आ लिता है, कि 100 metric ton production कर रहे थे, metric ton, अब क्या, सर, हम 150 metric ton production करेंगा, 50 metric ton क्या, यह extra production करेंगा, हम same, जगे पे, सर, और उसमें क्या होता है, सर, business को अलग कर दिया जाता, short term के बात अलग है, लेकिन long term में जिस तरह के से polycap के, इसके उपर से में एक detail video बनाने के कोशिश करूँगा, कि क्या expansion करना चाहते हैं, कितने बड़े level में expansion करना चाहते हैं, और किस की business में और entry लेना चाहते हैं, या नई लेना चाहते हैं, वो सारी चीज़े में आपको एक complete वीडियो में बताता हुगा नजर आ जाओंगा, जिसमें मैं आपको industry का overview दिखाऊंगा, हर एक चीज, और अगर stock market में नहीं हो, तो अपने demand account engine में open कर सकते हो, जहाँ पर आपका demand account बिल्कुल free, delivery charge is free, क्योंट 20 रुपिज लगता वो भी इंट्राडे में, description में लिंक दिया गया है, मिन्टो में जाके अपने demand account बगर open कर सकते हैं, बिल्कुल बिल्कुल free में sir,